हे फुटीज वेलकम बैक आज मैं बनाओंगी इंडो चायनीज पास्ता तो चलिए सुरू करते हैं पास्ता बनाने के लिए हमने 200 ग्राम पास्ता लिया है स्पाइरल सेप का वाटर को हमने बॉइल करने के लिए गैस पे चढ़ा दिया है इसमें थोड़ा सा सौल्ट हम एड़ करेंगे एड वन स्पूम रिफाइन वाइल यह जब वाटर बॉइल होने लगे तो इसमें हम पास्ता को एड़ कर देंगे और इसे बॉइल करेंगे पास्ता को लगबग पकनी में 7-8 मिनट्स लगते हैं लेकिन हमको 80% ही पकाना है बहुत ज़्यादा ओबर कुक नहीं करना है तो हम चेक कर लेंगे यह पक गया है 80% तक आप इसे हम चान लेंगे और उपर से ठंदा पानी हम डाल लेंगे ताकि यह ज़दा पक न जाए कुछ हरी सबदिया हमने कट करके रखिए जो आप देख सकते हैं पैन में 2 स्पून हमने वोईल लिया वोईल जब गरम हो जाए तो इसमें हम आट करेंगे जिंजर और गार्लिक यह कदू कस करके हमने रखा है अब इसे थोड़ा सा ब्राउन होने तक हम चलाएंगे आट करेंगे ग्रीन चिली आप जितना चाहो आट कर सकते हूं प्याज को भी हमने कट करके रखा था इसे अब आट कर देंगे और थोड़ा दिर इसे चलाएंगे हलका सा जब भून जाए तो इसमें हम आट करेंगे कारत सबजिया आप अपने पसंद से एक दो कम या ज़्यादा डाल सकते हो साथ ही हमने एड़ किया कैपसिकम इसे भी हमने कट करके रखा था and boil sweet corn sweet corn optional है अगर आपके पास हो तो डालिए नहीं हो तो skip कर सकते हैं अब इसमें मैट करेंगे 2 spoon tomato sauce, 1 spoon chili sauce, 1 spoon soya sauce and 1 spoon vinegar अब इसे अच्छी तरह एक मिनट हम चला लेंगे and साथ ही हम मैट करेंगे salt according to taste and 1 teaspoon sugar इधर हमने 1 spoon corn starch लिया है इसे water में हम अच्छी तरह घोल लेंगे ताकि कोई lumps न रहें अब इसे हम सबजीओ में add कर देंगे and इसे medium flame पे चलाते रहेंगे दीरे दीरे इसमें color आएगा जैसे जैसे ये corn starch के साथ सबजीओ पकते जाएंगे color आते जाएगा ये देखिए कितना अच्छा color आगया इसका थोड़ा सा हमने धनिया पता add किया and इसे अच्छी तरह mix कर लेंगे एक से दो मिनट पकाने के बाद इसमें हम पास्ता add कर देंगे पास्ता हमारा 80% कुट है तो दो से तीन मिनट हम आराम से इसे सबजीओ के साथ पका सकते कोई tension में कि पास्ता ज़्यादा पक जाएगा इसे toss करते हुए या चलाते हुए हम पका लेंगे यह देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है दो से तीन मिनट इसे toss करते हुए पका लेंगे पास्ता हमारा पक चुका है गैस को किया हमने ओफ और पास्ता का प्लेटिंग कर लिए यह देखिए यमी पास्ता रेडी है आप भी खुष, आपके बच्चे भी खुष और आपके फैमली भी खुष अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, सेर और सबस्क्राइब माई चैनल साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मिल सके मेरा रेसिपी सबसे पहले